बिग बॉस meeीजने 16 से निकलने के बाद अब जद्धी کोमेडी शो में नगी नजर आसकती है दरसल खुद अर्चना ने इस बात की जानकारी दी है आपको बताते हैं कि अर्चना को लेकर ये भी कहा जा रहा था कि वो जड़ी नागिन सेवन में एहम भूमिका निवाते नज़र आएंगी दरसल नागिन सेवन की अगर बात की जाए तो प्रियांका चहर चौधरी और सुम्बूल का नाव इसमें एहम भूमिका को लेकर जबरदस तरीके से सुख्यों में है हलाकि दोनों ही अबिनीतरियों की तरफ से भी इस बारे में आपचारी का ऐलान नहीं किया गया है और ना ही मेकर्स की तरफ से किसी के नाम का एलान किया गया है लेकिन फिर भी खबर ये है कि प्रियांका और सुम्बूल इनी दोनों में से कोई एक नागिन सेवन का हिस्सा बन सकता है या फिर ये दोनों नागिन सेवन का हिस्सा बन सकती है लेकिं इसे बीच ये खबर भी तेजी से सुखिया बटोरने लगी कि अर्चना गौतम को भी नागिन सेविन में एहन भूमिका निभाने का मौका मिल सकता है हलकि ये खबर कहां से सामने आई इसके बारे में जानकारी नहीं है लेकिन सोशल मीडिया पर अर्चना का नाम भी नागिन में एहन भूमिका के लिए लिया जा रहा है तो ऐसे में अब खुद अर्चना गौतम इस बारे में खुलासा करते हुए नजर आई है कि वो किसी भी टीवी सीरियल में नजर नहीं आएंगी जबकि कॉमेडी शो या रियालिटी शो का वो हिस्सा बन सकती है तो ऐसे में अब ये अंदाजा लगाना कठी नहीं है कि वो खत्रो के अगले सीजन में यानि खत्रो के खिलाड़ी सीजन 13 में हिस्सा ले सकती है अगर मेकर्स उन्हें एप्रोच करते हैं तो वहीं दूसरी तरफ जब उनसे यह पूछा गया कि कॉमेडी शो का मतलब क्या वो कपिल शर्मा शो में नजर आएंगी तो ऐसे में सल्मान खान अगर रिकमेंट करते हैं या सल्मान खान सिफारिश करते हैं तो अरचला कुछ एपिसोड में कपिल शर्मा शो में नजर आ सकती हैं टीवी और इंटर्टेन्मेंट से जुड़ी इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स के जलिए हम तक जरूर पहुंचाएं